इसको माउस से वापस इंसान बनाना चाहती है और इसमें उसकी मदद करती है एक नो सीख्या जादूगर तो चलिए शुरू करते हैं तो मूवी की शुरू में हमें एलेक्स नाम के एक प्रिंस के बारे में बताया जाता है जिसे एक विच ने खांदानी दुश्मनी के कारण माउस में बदल दिया और उसकी जगा एक फेक प्रिंस ओलाफ को बिठा दिया फिर एक दिन उनके राजे में एक एला नाम के लड़की तब से एला और उसके फ्रेंड्स कोई ऐसा तरीका ढून रहे हैं जिससे वो एलेक्स को फिर से इनसान बना सके ऐसी एक दिन क्रिस्टल भागती हुई एला के पास आती है और बताती है कि उसने श्राप को तोड़ने वाला स्पेल ढून लिया है इसके लिए वो उने कुछ ची से काम नहीं कर रहे तब ही उसकी नजर स्पेल बुक के ओथर पर पड़ती है जिसका नाम डॉक्टर नौई टोल है और उन्हें लगता है कि वो शायद उनकी मदद कर सकता है एला एलेक्स से वही पैलेस में रुखने को कहती है और अपने दोस्तों के साथ उस ओथर के घर प समंड है थोड़ा भाव काने के बाद वो फाइनले उन्हें एक लू देने को तयार हो जाता है और बताता है कि तुम्हारी मदद लाइफस्टॉम नाम का एक जैम ही कर सकता है जो समूंदर पार फोरस क्वीन के कैसल में रखा हुआ है लेकिन साथ ही वो उन्हें वोन भी करत है कि वहां तक पहुँचना बहुत मुश्किल है और अगर तुम क्वीन तक पहुच भी गए तो वो तुम्हें लाइफस्टॉम का भी नहीं देगी क्रिस्टल को लगता है कि वो बस उन्हें बेफकूप बना रहा है लेकिन एला उसे वहां तक पहुँचने में अपनी करती है और इससे क्लाउड को भी गुस्सा आजाता है एला समझ चाती है कि वो तो बस उनके साथ खेलना चाता है और जल्दी ये उसमें और क्लाउड में दोस्ती हो जाती है एला फाइनली उसे अपनी जर्मी के लिए तयार कर लेती है और ये देखतर क्रिस्टल उदास हो जाती है आगे हम उन सब को उस कैसल की और जाते वे देखते हैं और एला नोटिस करती है कि क्रिस्टल का मूर अचानक से खराब हो गया है एला उससे इसका कारण पूछती है जिस पर क्रिस्टल बताती है कि शायद वो अपने ग्रूप के लिए एकदम यूजलेस है और यहा ही वो लोग उस फोरेस्ट तक पहुच जाते हैं और क्लाउड उने वहीं छोड़कर वापस चला जाता है यहां उनका सामना एक बोलने वाले पेड़ से होता है जो खुद को इस फोरेस्ट का गाइड बताता है और कहता है कि मैं तुम्हें उस कैसल तक तुरंद पहुचा द है और पीछे से एला उस कैसल के अंदर चली जाती है वाँ उसे फोरेस्ट वेन का रूम दिखाई देता है जिसमें कुछ हजीब सी स्टैचूस रखे हुए हैं तब ही एक लैंप जिन्दा होकर उसके सामने आ जाता है और कहता है कि तुम शकल से मुझे एक चोर लग रही हो वो एला से खुद को अपने साथ ले जाने को बोलता है और कहता है कि मैं रास्ते में तुम्हारे बहुत काम आऊंगा देखते ही देखते वो दूसरे स्टैचूस भी एला से यही रिक्वेस्ट करने लगते हैं जिसमें एक जीनी और एक मैजिकल कार्पेट भी है फिर एला क में अपने रूम में आ जाती है वो समझ जाती है कि यहां जरूर कुछ गडबड हुई है और अपने मैजिक से एला कॉलमारी से बाहर निकाल लेती है वो एला से इस तरह यहां आने का कारण पूछती है और तब ही उसे ढूंडते हुए क्रिस्टल और वो माउस महां आ जात क्योंकि लाइफ स्टोन को तो डेजर्ट क्वीन ने पहले ही चुरा लिया है तब एला उससे एक दील करती है कि अगर हम लाइफ स्टोन को वापस ले आए तो आप हमें उसे अपने फ्रेंट पर यूज़ करने दोगी फोरेस्ट क्वीन उन्हें समझाती है कि डेजर्ट और तुम लोग उसका मुकाबला नहीं कर पाओगे लेकिन एला पीचे हटने को बिल्कुल तयार नहीं होती लेंप और बागी स्टैचूस भी क्वीन को उनका उफर एक्सेप्ट करने को कहते हैं और कुछ सोच कर वो उनकी बात माने को तयार हो जाती है फिर वो उन्हें पाइंगे तब होलाव कहता है कि आपको अपनी आर्मी के लिए एक जादूगर की जरूरत थी और मैं क्रिस्टल को बहला कर आपके पास ला सकता हूं बदले में आपको मेरा किंडम पाने मेरी मदद करनी होगी और डेजर्ट क्वीन भी इसके लिए तयार हो जाती है इधर आगे बढ़ते हुए एला को एक शोटकट नजर आता है लेकिन क्रिस्टल को लगता है कि उन्हें इस रास्ते पर आगे नहीं जाना चाहिए वो अपने मैजिक से इधर उदर खत्रा ढूनने लगती है लेकिन एला उसे समझाती है कि तुम बेवजा ही ओवर्येक्ट कर रही आगे एला और उसके साथियों को एक हट दिखाई देती है जिसमें धेर सारा खाना रखा हुआ है तब ही एक पिंजरा एला को कैद कर लेता है और पता चलता है कि ये एक शेतान विल्ली का घर है वो वोल्टर को पकड़कर खाने की कोशिश करती है लेकिन देखती है कि वोल सब्सक्राफ скоро से मिलने आता है और उसे बताता है कि तुम्हारे दोस्तों को तुम्हारी स्किल्स की कोई कदर नहीं है और अकर तुम डिजर्ट कुइन के साथ मिल जाओ तो वो तुमें एक पावरफुल जादु कर बना देगी क्रिस्टल भी उसकी चलाकी को नहीं समझ पाती और डेजर्ट कुईन का साथ देने को तयार हो जाती है इधर एला और मौसिस का सामने एक बेर से होता है और इससे पहले कि वो उन्हें चोट पहुचा पाए एला उसे अपने यहां आने का कारण बताती है बेर उसका दोस्तों के लिए प्यार देखकर बहुत इंप्रेस होता है और कहता है कि मैं तुम्हें यहां से सही सलामत जाने दूँगा लेकिन पहले तुम्हें मेरे लिए एक लेटर पढ़ना होगा पता चलता है कि यह लेटर उसके भाई ने उसे लिखा था जिसके साथ काफी टाइम पहले उसकी लड़ाई हो गई थी और रव वो सब को एक स्पेल में कहत कर लेते हैं एला भी क्रिस्टल को उसके साथ देखकर बहुत हैरान होती है और उसे समझाती है कि तुम्हें इस आदमी पर विश्वास नहीं करना चाहिए लेकिन क्रिस्टल पर इन बातों का कोई असर नहीं होता और वो उन्हें धोके बाज और सेलफि हैं और आधाब को इस प्रेट करना हो यह सुनकर क्रिस्टल को अपनी गल्दी का एसास हो जाता है और अपने दोस्तों को अज्चा करके वो ऑलाव को स्पैल में कैद कर लेती हैं आगे वो एक लंबा रस्ता तैकर के उस कैसल तक आते हैं जिस तक जाने के लिए उन्हें एक हरा बरा करना चाती हूँ और यही मेरी टेस्टिनी है एला उसे किसी और तरीके के बारे में पूछती है जिस पर क्वीन कहती है कि मुझे अपने काम के लिए एक जादूगर की जरूरत है और अगर क्रिस्टल यहां रहने को तयार हो जाए तो मैं तुमें वो लाइफ स्टोन यूज करने के लिए दे सकती हूँ क्रिस्टल उसकी बात माने को तयार हो जाती है और एला को समझाती है कि इससे वो एलेक्स को फिर से इंसान बना सकती है और Desert Queen की मदद से उसका बड़ा जादूगर बने का सबना भी पूरा हो जाएगा फिर Desert Queen उसके हाथ में वो Life Stone देती है लेकिन पता चलता है कि ये सब उसका एक Plan था और उसने Crystal को अपने स्वेल में बांग लिया है उसे कंट्रोल करके वो एला को पहाड़ी से नीचे गिरा देती है और Crystal को अपने साथ Castle में ले जाती है इधर एला किसी तरह बच जाती है और वोल्टर और मैनी के साथ उपर Castle की ओर चड़ने लगती है उधर Desert Queen Crystal से एक बार फिर सोचने को कहती है और बताती है कि मैं तुम्हारा परफेक्ट जादुगर बनने का सबना पूरा कर सकती हूँ लेकिन Crystal ऐसा करने से मना कर देती है तब ही एला और उसके माउस महा आते है और Queen को बातों में उलज़ा कर Lifestone को चुरा लेते है Crystal भी Spell तूटने से आजाद हो जाती है और वो सब Castle से पहरा आ जाते है Desert Queen गुस्से में उन पर Attack करती है जिसके लगते ही Crystal एक डॉल में बदल जाती है एला को ये देखकर बहुत दुख होता है और वो Desert Queen से इसका बदला लेने की सोचती है Desert Queen उस पर भी अपना Spell यूज करने की कोशिश करती है लेकिन एन टाइम पर वहां Forest Queen आ जाती है Forest Queen एला से वो Lifestone लाने को कहती है क्योंकि उसके बिना वो Desert Queen का मुकाबला नहीं कर पाएगी और ये सुनकर एला तुरंत उसे टूरने निकल जाती है पता चलता है कि वो Lifestone मैनी के पास है लेकिन तभी उनके सामने उलाफ आ जाता है वो उनसे स्टोन चिनने के कोशिश करता है लेकिन एला वहां आकर उस स्टोन को पकड़ लेती है तभी वो माउस उलाफ पर एटेक कर देते है और इसी हटबड़ी में उनके सासा तैला भी पहाड़ी से नीचे गिरने लगती है लेकिन इससे पहले कि वो लोग नीचे जमीन से टकराए क्लाउड वहां आकर उन्हें बचा लेता है और बताता है कि डॉक्टर ने उसे उनकी मदद करने भेजा है फिर वो उड़ते हुए वापस कैसल की ओर आते है और देखते हैं कि डेजर्ट क्वीन ने फोरेस्ट क्वीन को ट्रैप कर लिया है एला किसी तरह बचते हुए उस टोन को फोरेस्ट क्वीन की ओर उचालती है लेकिन वो देखते हैं कि Desert Queen भी उसे पकड़ने आ रही है तबी Forest Queen एला के हाथ में बंदे उस लैंप को एक्टिवेट करती है और उसकी रोशनी Desert Queen को चकाचोंद कर देती है Lifestone भी finally Forest Queen की चड़ी तक पहुँच जाता है और वो Desert Queen को उड़ा कर दूर फैंक देती है आगे हम उन सबी को Forest Castle में देखते हैं जहां Queen उन्हें बताती है कि वो एलेक्स और Crystal में से किसी एक को ही ठीक कर सकते हैं तब एलेक्स उससे Crystal को जिंदा करने को कहता है क्योंकि उसकी यहालत उसी की वज़ा से हुई है और एला को भी उसकी बात माननी पड़ती है फिर Queen Stone की पावर से Crystal को ठीक कर देती है और हम देखते हैं कि वो इस बार एक नए रूप में है Crystal Alex को माउस के रूप में देखकर बहुत हैरान होती है और तब Forest Queen उसे सारी बात बताती है और ये सुनकर Crystal को बहुत दुख होता है आगे Queen उसे बताती है कि Life Stone ने तुमारी Magical Power को बढ़ा दिया है जिससे तुम भी एक Perfect जादूगर बन चुकी हो और अब तुम फिर से अपना पैर बच्चों अगर आपको ये movie अच्छी लगए होगी तो लाइक सब्स्क्राइब नमन को लाला आपिस